एक और कहानी लेकर आपके सामने हाजिर हुआ हूँ उन बच्चियों ने मुझसे कहा कि पहले हम छोटे थे मा कहती थी जाओ किसी के गर जाके थोड़ा ले आओ खाने के लिए हम चले जाते थे गर के अंदर बूखे हैं अपने कमरे के अंदर कौन देख रहा है हमें कि हमें खाना खाया या नहीं खाया लेकिन जब मांगने के लिए बाहर जाते है तो डुनिया देखती है हमें शर्म आती है वो बाप कहता है मेरे पास कोई रास्ता नहीं है मैं अपनी किटनी बेशना चाहता हूँ कि आप इसमें हल्प करोगे सर मेरे दोनों चूंकले खराब है मेरे पास कोई अप्षन नहीं बया कोई सारा नहीं कि मैं अपनी किट्नी बेच पना चाहता हूँ अपना ही लाज कर अपना चाहता हूँ बचों की दुख भी बताज नहीं कि जाता है जाता है जब बचे भूखे रहते हैं भूखे जोते हैं ऐन्मसम एक पापर 50 पॉर्हा निफ्थेने नश्डूर को हीं ज़िः मेल जाएगे किडिनी बहा राथ एकवगे बनृती हो मेर जांगा। यह वाधे जासे भूखे रहते हैं मौं कोई देख सकती है। पजब के बेटा ऐसे भी जब राशन होता है तो सो जाते हैं फिर क्या गर्ना है। मैं इतना दूख्य हो गया हूगी इससे महहर जांगा लिए आपने एर्थ में कितने प्रसेंट मार्ट लिये थे एटीनाइट प्रसेंट को मेंट स्कूल में किसी के किचन में जाकर उसके बर्तनों को खंगालना अच्छी बात नहीं है लेकिन मैं अपने दिल की तसली करता हूँ ताकि जो रिपोर्ट आप तक पहुंचे वो बिल्कुल ग्राउंड रिपोर्ट हो आप भी जाते थे जब कहीं कहीं मा बेज़ती थी आप साथ जाते थे आप नहीं जाते आप क्यों नहीं जाते अब हम शर्मादिया जाने में शर्मादिया इस वक्त मैं हूँ टाली मोड पटल रियासी में वक्त लगा जम्मू से यहां पहुंचने में लेकिन जिस मकसद के लिए आया हूँ वो समझा जाएगा आपको वो मकसद आपको समझा जाएगा यह रशपाल चंद की फैमली है इस फैमली में पांच लोग है तीन बच्चे और मी अभी भी रशपाल साब 2010 के बाद इस बेड़ पे हैं लगबग बारा साल 2016 तक फिर थोड़ी हरकत थी शरीर में लेकिन 2016 के बाद छे साल हो गए पूरी तरह से लाचार है अब बच्चों की भूख बरदाश नहीं होती कुछ लोग आते हैं गाउं से राशन दे जाते हैं कभी कबार लेकिन अब वक्त ऐसा आ गया है कभी भाके भी रहना पड़ता है रश्पाल साब ठीक हो जाएंगे लेकिन उसके लिए कुछ करना पड़ेगा आपका नाम रश्पाल है जी रश्पाल चंद क्या दिक्टत रश्पाल जी आपको लेटे क्यों हो सर मेरे दोनों चूंकले खराब है चूंकले काम नहीं करते है यह पूरा श्रीरी डैमेजर काम नहीं करता है अब वारण साल हो गया है बैट पारे दो यार दस में मुझे स्कीन प्रावलम होई थी बहुत बड़े बड़े पानी वाले शाले हुए थे बूरे श्रीर में अभी में मुझे अंदर हैं जीव में हैं दो तिन शाल्ले तो उसका इलाज कराया डुक्टरों ने मुझे दोई चड़ाई दो यार दस से लेकर 16 तक दोई चड़ती रही जैसे ही दोई चड़ा कर घर में आया तो उसे मुझे दोई बीपी का टैग हुआ तो बास उसे मुझे कोई पता नहीं कि मेरे साथ क्या हुआ अब उठते नहीं बिल्कुल बिल्कुल नहीं अब लैट्रिंग बात्रूम जाना काम तो नहीं गश्काहिए गर का खर्च करुमाने वाला कोई नहीं गर फर छूद्ट नहीं हो कि अ मैपने मुझे ऑपो अब कोई आपने मुझे को कहा था क्या कहा था आपने मुझे? सर मैंने कहा था कि मेरे पास कोई option नहीं बचा, कोई सारा नहीं है कि मैं अपनी kidney बेसना चाहता हूँ अपना हिलाज करणा चाहता हूँ क्यूंकि यह last मैंने सोच समझे कि मेरा कोई सारा नहीं है आप लास्ट अप्शन जेही बाचा था कि आप मुझे बचना कि बेसने से क्या होगा क्यूं कहां आपने कि बेसना है कि क्या कोई राशन की कमी है जा क्या दिक्कत आई आपको से देखते हैं सर या और ब剛剛 लाग रहे हैं हुँआ बचे को यह बचे को देखकर पहले भराद हो चोटे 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 थे तो मादफे मी zenती ऑब बचव बड़े होगे तो दैब श करम के मारे बार और फैंद मेझे पीचे रहे हैं और मेरा इलाज में चाहता है। कितने कितने पैसे मिल जाएगे किर्णी बीचके कितने बाई अब में पूब को कोई पत्नी पैसे my बेच्ते भी हैं साम मैंने की बारा साल में मैंने मेरे पास जेबर भी थे मैंने बेचकर अपने जेबरी के चैजिए अब आब लाश जेई बचा गोई अगर आप ठीक हो जाओ खड़े हो पम सपत्वान होगो सब्सक्राइब क्या बोलता ऑप ठीक हो सकते हों पैसे बहुत मगे थे पहले तो मेरे पास पैसे नहीं थे किसने मांगे थे पैसे कों से अस्पितार ने जिसरे अमन्दी वाले मैंने मैंने चकाफ गराया था उनको उन्होंने बोला था ग्रेंटी कोई नहीं फिर मैंने आयुवेदी का सारा लिया आपको कोई आयुवेदी में लाज चल रहा है वहां जी उनको को यह कोई कुछा मिल रहे हैं की सिर्फ फैसे नहीं होते होंगे नहीं होते हैं पहले तो मद्स कह ते तो कोई। मां घृक्ता है दो मीनी तोटे हुगे अरे के जम सबारा मेरा को मेरी इससे मेरा पूरा श्री já मेरे कहीं बार मेरे पूर ऐसे लगता य लगता है कि आप से ध्यूदे हैं कि ब्चे बोलते हैं कि अधा हमने बेट वार कर खाना नहीं मिलता है में कैसे काई बच्चे पढ़ाई के लिए भी बोलते हैं बापा अमने पढ़ना है हमारी पढ़ाई के लिए हमें बहुत कुछ चाहिए अप्टी को जाओगे रिष्पाल जी आप ठीक हो जाओगे यह इनका परिवार रिष्पाल का इस अब से यह बड़ी मेराई कर दो बढ़ाए हैं आप ने बापा बहुत कर दे जाते हो कभी मुद्आ हम्तव पार बुंखे राते हैं महा पहले जाते थे पापा बोलते हैं कि पहले में NBA ताar चले जाते थे कहीं से कुछ लेने के लिए आपने जाते हो च्पाल बबच्बग KO थिसमी कुछ और मे कितनी बार ऐसा हुआ कि आपको खाना नहीं मिला जा दिक्कत हुए बहुत वार तो फिर क्या गड़ते थे पिर कुछ नी बुखे पे रहते है अपका नाम क्या बेटा है अजी लेगी कौन सी क्लास में बढ़ते हैं शिक्स्त में कोमेट स्कूल में यह जाते थे जब कही बहुत करék जाते थे हैं आप क्यों नहीं बुख कर्ते छिए ऑप्रफिन लगते हैं खोर्द में बुख लगती है तो फिर क्या करते हो फिर शरमाती है नहीं जाना बीक के रह garsanor आपका नम के है? मेरो ना नीजनेगर यह क्या कह रहे हैं बच्ची जो कह रहे हैं यह सच्च है? यह सच्च है पहले छोटे-छोटे थे जब जाते थे मैं भी जाती थी इनकी दुबाई के पैसी किठे करने अब बढ़ी हो गये हैं हमको भी शर्म आती है जही भी शर्म करती है हम कैसे जाएं में हमको शर्मा कोई देखे हुए मरमे जारे अधाता है अब राशन है अंदर राशन कुछ राशन नहीं है सुबह के भी ऐसे भूखी है था लड़की अभी जा की है बहुत ही मुझे भूख लगी है मेरा गरवाला वो भी आट साल हो गए बेड पर बड़ी मुश्कल से ऐसे ना इनकी दुआई है वो बोलते हैं आपके गरवाले बोलते हैं कि मेरी किट्नी बेच दो हाँ जी बोल मुझबूर एक दे रो रहते हैं अब मैं क्या करूं हमारे पास कुछी तो है नहीं अपने किट्नी बेच दी फिर मैं भी इसके साथ रहाँ कि आप खिट्नी बेच रहो एक पिर भी बिमार हूं अभी बिमार हूं बड़ी मुश्कल से हमें घर भी चलाना बड़ी मुश्कल जब बचे जैसे बुखे रहते हैं मां कोई देख सकती है बुखे बेट ऐसे ही जब नहीं राशन होता है तो सो जाते हैं पिर क्या करना है आपको गोर्वर्मेंट से राशन नहीं मिलता है वह जो फ्री वाल अभी प अब भी प्याला बर वह राशनित होता है उसके साथ क्या बच्चे खाते नियां सर्फिलका बड़ाते हैं कि उसके साथ फुलका खा जाते हैं टीचर भी बोलते हैं यह इतनी अच्छी लड़की आ पढ़ने के लिए हिंकत अगर जी ऐसा वह खाणा खाएंगे ने क्याएं इस बात को समझेंगा इस बची ने 89% मांक्स लिये हैं आठटी में लेकिन पॉशन नहीं मिल पा काबली तो है बेटा मेरी एक बात याद रखना ये आपके मेहनत के दिन है स्ट्रगल के दिन है अच्छे दिन नहीं है क्या पता आपने 89 परसेंट लिये हैं एर्थ में गोर्मेंट स्कूल में क्या पता आने वाले वक्त में आप बड़ा ओफिसर बन जाओ हब डेप्टी कमिशनर बन जाओ फिर आप बाकी बच्चों के लिए एक मिसाल बनोगे उन लोगों के लिए मिसाल बनोगे कि हमने भी वो दिन देखे हैं जब घर में खाना नहीं था हिमत नहीं हारना पढ़ाई को कभी भी लाइटली नहीं लेना पढ़ाई के लिए कोई कंप्रोमाइज नहीं करना मरी बाज याद रखना अच्छे से मेहनित करके पढ़ना क्या पता कल को आप आफिसर बन जाओ बहुत बड़े आफिसर बन जाओ है ना हम पढ़ सकते हैं अच्छे मार्क्स भी ले सकते हैं लेकिन हमारे पास फैसलीटी नहीं है पढ़ने की आप पढ़ जाओगे तर एटी इससेन एक लिवरे फैले है एक किताव नहीं मिलकोड वह वह किताव कोंवेट इंडिया कोईा कुछी कि इंडिया कोई मुउitié प्रोग्राम कुछ सी किताब है बेटा है? क्विज प्रोग्राम है, Fit India Movement आचा, वहाँ स्कॉलर्शिप कहां से मिला आपको? स्कॉलर्शिप गौर्मेट की तरफ से बो रहे थे कि पेपर पास करोगे तो स्कॉलर्शिप मिलेगा पढ़ाई तो पेपर पास हो गया हो? हाँ तो ये किताब चाहिए आपको अब क्या ना मताया आपने इसका? Fit India Movement Quiz Program चीक, मिल जाएगी आपको ये मिल जाएगी ये किताब तो ये किताब खरीदी क्यों नहीं? पैसे नहीं थे, कहां से खरीदी नहीं थी? पैसे नहीं थे एक बर फिर आपको बतादू मैं टाली मोड टाली मोड रियासी में हूँ मैं और इनका ये किचन है ये किचन भी मैं आपको दिखा देता हूँ राशन नहीं है इनके पास जनाब और मुझे पता है कि आने वाले वक्त में इनके पास राशन की कमी नहीं होगी किसी के किचन में जाकर उसके बर्तनों को खंगालना अच्छी बात नहीं है लेकिन मैं अपने दिल की तसलिए करता हूँ ताकि जो रिपोर्ट आप तक पहुंचे वो बिल्कुल ग्राउंड रिपोर्ट हो और रश्पाल के पास जितना मकान बना हुआ इसके अलावा कोई जगा नहीं है कोई और लैंड नहीं है वो कहता है कि अगर मैं ठीक हो जाऊँगा मुझे किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं भाज यही कहानी थी जनाब यही कहानी थी मुझे समझ नहीं आ रहा कि इसको मैं कैसे कन्कलूड करूँ इस बच्ची ने 89% मार्क्स लिए हैं एर्थ में बुखे पेड़ पड़ाई करकर हो सकता है कि इसी के हाथ में कल देश की बाग डोर आए हो सकता है कि ये बड़ी आफिसर बने लेकिन इसमें आपका साथ चाहिए रशपाल के लिए क्या कर सकते हैं इतना लाचार बाप वो कहता है कि मैं अपना और्गन बेज़ दूँँगा कैसे करना है कब आना है मुझे बता देना और मैं कोशिश करूँगा कि जल्दी से जल्दी इस कहानी तक पहुंचूँ आज शुकर वार है इतवार तक जादा इंतजा नहीं करवाएंगे बाकी फैसला आप कीजिए शुबिम कुमार के साथ रवेंदर जिंग दस्टेट सेंटिनल के लिए